हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप सब फिट होंगे। स्वागत है आपका Rontey Health Tips के अंदर। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त एस के रोंटे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही कंट्रोवर्शियल ड्रिंक के बारे में, जिसको लेकर लोग कंफ्यूज रहते हैं कि ये ड्रिंक लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि इस ड्रिंक को लेने के जितने फायदे हैं उतने ही नुकसान हैं। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, मैं बात कर रहा हूं black coffee के बारे में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि black coffee या कॉफी को पीने के फायदे क्या होते हैं और इसको पीने के नुकसान क्या होते हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा ताकि पूरी जानकारी आपको मिल सके। और दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसी ही हेल्थ से रिलेटेड videos आप तक आती रहें और आप हमेशा ऐसे ही स्वस्थ बने रहें। तो ज्यादा समय ना वेस्ट करते हुए चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, कॉफी पीने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि ये आपकी बॉडी में एनर्जी को बढ़ा देता है। जी हाँ दोस्तों, इसीलिए ज़्यादातर लोग कॉफ़ी का सेवन करते हैं क्योंकि इसके अंदर कैफीन की मात्रा ज़्यादा होती है। तो अगर आपको सुस्ती हो रही है, थकावट लग रही है या लेजीनेस आपको हो रही है, तो अगर आप कॉफ़ी का सेवन करते हैं तो आपकी थकान तुरंत दूर हो जाती है और आपकी बॉडी में एनर्जी बढ़ जाती है। दोस्तों, कॉफ़ी को पीने का दूसरा फायदा यह है कि ये शरीर में ब्लड प्रेशर के लेवल को बढ़ा देती है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका ब्लड प्रेशर कम रहता है तो कॉफी का सेवन आपके लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होने वाला है। आपने देखा होगा कि अगर आपका ब्लड प्रेशर कम होता है तो कई डॉक्टरों के द्वारा भी कॉफी पीने की सलाह दी जाती है। और दोस्तों 80% लोग जो है weight loss के लिए भी कॉफी का सेवन करते हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि कॉफी पीने से आपकी भूख कम हो जाती है, या ऐसा कहें कि आपकी भूख बहुत देर के लिए मर जाती है, जिससे कम कैलोरी आपकी बॉडी के अंदर जाती है और आपका weight loss होता है। और इसके साथ साथ ये शरीर में जहां भी पानी स्टोर हो रखा है उसको बाहर निकालने में भी मदद करती है। साथ ही साथ ये आपके मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करने का भी काम करती है। इन सभी के कॉम्बिनेशन से क्या होता है कि आपका weight loss होना बहुत फास्ट हो जाता है। लेकिन इसमें एक कंडीशन होती है कि आप कॉफी को black coffee के फॉर्म में लें। अगर आप कॉफी के अंदर दूध और चीनी डालेंगे तो आपका वेट बढ़ना तय है, क्योंकि उसके अंदर कैलोरी की मात्रा बढ़ जाएगी। और दोस्तों, अगर आपके एग्जाम नज़दीक हैं, आप पढ़ाई करना चाहते हैं, या जो लोग ऑफिस के अंदर वर्क कर रहे हैं और काफ़ी देर तक काम करने के बाद आपकी कंसंट्रेशन लेवल जो है वो कम हो चुका है, तो आपके लिए कॉफ़ी बहुत ज़्यादा फायदेमंद है, क्योंकि ये आपके माइंड की अलर्टनेस यानी कि ब्रेन की अलर्टनेस को बढ़ा देती है, आपकी कंसंट्रेशन को बढ़ा देती है, जिससे आप काम को पूरे फोकस के साथ कर पाते हैं। दोस्तों, कॉफी पीने से हमारा मेटाबॉलिज्म भी फास्ट होता है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी ज्यादा कैलोरी बर्न करती है। और कॉफी के अंदर मौजूद कैफीन जो है वो शरीर में जमी हुई चर्बी को पिघलाकर एनर्जी में कन्वर्ट करती है।
जिससे आप ऊर्जावान महसूस करते हैं और मेटाबॉलिज्म बढ़ने की वजह से आपकी बॉडी ज़्यादा कैलोरी खर्च करती है, जिससे आपका मोटापा भी कम होता है। दोस्तों, अगर आप रनिंग करने वाले हैं या कोई फिजिकल वर्कआउट करने वाले हैं और वर्कआउट से 15 मिनट पहले अगर आप कॉफ़ी का सेवन करते हैं तो ये आपकी परफॉर्मेंस को बढ़ा देता है, क्योंकि इससे आपका एनर्जी लेवल बढ़ जाता है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जिम के अंदर बहुत सारे लोग as a pre workout drink coffee का सेवन करते हैं? और दोस्तों, जहां कॉफ़ी को पीने के इतने फायदे हैं, वहीं इसको पीने के बहुत सारे नुकसान भी हैं, तो वो भी आपको पता होने चाहिए। तो आइए अब हम आपको बताते हैं कि कॉफ़ी पीने के नुकसान क्या हैं। दोस्तों, कॉफ़ी पीने का सबसे पहला नुकसान यह है कि ये आपकी बॉडी के अंदर रेस्टलेसनेस को बढ़ा देता है। अगर आप रोजाना ज्यादा कॉफ़ी का सेवन करते हैं तो इससे आप थकावट महसूस नहीं करते हैं, लेकिन जो आपके इंटरनल पार्ट्स हैं उनको रिकवर होने का टाइम नहीं मिलता क्योंकि उनको रेस्ट नहीं मिलता है, और इससे आप एंजाइटी के शिकार हो सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपको बीपी ज्यादा रहने की शिकायत रहती है तो आप कॉफी का सेवन बहुत कम करें, क्योंकि इसके अंदर जो गुण होता है वो ब्लड प्रेशर को बढ़ाने का होता है और आपको पहले ही ब्लड प्रेशर ज्यादा होने की शिकायत है तो ये आपकी समस्या को और ज्यादा बढ़ा सकती है। और दोस्तों, कई लोगों को वॉमिटिंग की फीलिंग होती है कॉफी पीने के बाद, कुछ लोगों को तो वॉमिटिंग आ भी जाती है, तो ये भी एक इसका नुकसान है। और दोस्तों, कॉफी पीने का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि ये एक एडिक्शन ड्रिंक है, मतलब कि आप इसके हैबिचुअल हो जाते हैं। जैसे आप शराब या सिगरेट नहीं लेते हैं तो उनकी तलब लगती है, ऐसे ही कॉफी ना मिलने पर आपके बॉडी के अंदर पेन होगा और आपके सर में दर्द होगा। अगर आप किसी दिन कॉफी नहीं पियेंगे तो आपका हेडेक होगा और उस हेडेक को या बॉडी पेन को ठीक करने के लिए आपको या तो टैबलेट लेनी पड़ेगी या आपको दोबारा कॉफी ही पीनी पड़ेगी। और दोस्तों, अब सवाल आता है कि एक दिन में आपको कितनी कॉफी पीनी चाहिए, तो आपको बता देता हूं कि एक दिन में आप कम से कम एक कप और ज्यादा से ज्यादा पांच कप पी सकते हैं। पांच कप से ज्यादा पीना आपकी सेहत के लिए नुकसानदायक हो सकता है। दोस्तों, आशा करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और ऐसी ही हेल्थ से रिलेटेड videos देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए wish you a very happy and healthy life.